नमस्कार, Evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। कोविड से ठीक हुए मरीजों के लिए खतरनाक हुआ वायरल बुखार। कोविड से ठीक हुए मरीजों में वायरल बुखार बहुत तेजी से असर कर रहा है। बता दें, कोविड को मात दे चुके साठ से अधिक उम्र के लोगों में वायरल फीवर अधिक दिनों तक रहने पर मेमोरी लॉस की शिकायत भी देखने को मिल रही है। रिम्स में तीन से चार मरीज ऐसे भर्ती हैं जिनके परिजनों के अनुसार मरीजों में तेज बुखार देखने को मिल रहे हैं। साथ ही मरीज अपने परिजनों को पहचान भी नहीं पा रहे हैं। बता दें, रिम्स के मेडिसिन विभाग के चिकित्सक डॉक्टर संजय सिंह ने बताया कि ऐसे मरीज बहुत आ रहे हैं, लंबे दिनों तक बुखार भी रह रहा है। उन्होंने कहा कि इसे मेमोरी लॉस के बजाय दिमागी संतुलन बिगड़ना कहना चाहिए। जे सी ई सी ई बी पहली बार लेने जा रहा अभियंत्रण प्रवेश के लिए सी बी डी टी मोड पर परीक्षा। झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद की ओर से पहली बार कंप्यूटर आधारित टेस्ट यानी सी बी टी मोड में रांची जिला मुख्यालय स्थित ऑनलाइन परीक्षा केंद्रों पर अभियंत्रण प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा होगी। बता दें, यह पहली दफा है जब सी बी डी टी मोड पर परीक्षा होने जा रही है और सिर्फ रांची में ही परीक्षा केंद्र बनाया गया है। बता दें, इससे पहले धनबाद, बोकारो में भी परीक्षा केंद्र बनाया जाता रहा है। यह परीक्षा प्लस टू के आधार पर ली जाएगी। बाईस सितंबर को परीक्षा होगी। रूपा तिर्की मौत मामले में छह लोगों को नोटिस। साहिबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत की जांच कर रही सी बी आई अब एक्शन में है। बता दें, मंगलवार को सी बी आई अधिकारियों ने रूपा तिर्की के आवास के पड़ोस में रहने वाले जामादार प्रदीप पासवान और उनकी पत्नी से लंबी पूछताछ की। सूत्रों की माने तो सी बी आई ने फिलहाल आधा दर्जन लोगों को पूछताछ के लिए नोटिस दिया है। अधिकतर वैसे लोग हैं जो पूर्व में पुलिस को बयान दे चुके हैं। देश का पहला कार्बन कैप्चर प्लांट झारखंड में शुरू। टाटा स्टील द्वारा देश का पहला कार्बन कैप्चर प्लांट शुरू किया गया है। बता दें, यह प्लांट झारखंड के जमशेदपुर वर्क्स में स्थापित हुआ है। यह ब्लास्ट फार्नेस गैस से रोजाना पाँच टन कार्बन सोख कर एकत्रित करेगा, जिसका दोबारा उपयोग किया जाएगा। बता दें, ब्लास्ट फार्नेस गैस से सीधे कार्बन कैप्चर की तकनीकी अपनाने वाला टाटा देश का पहला इस्पात निर्माता है। टाटा की ओर से इस बारे में जानकारी दी गई कि जमशेदपुर स्टील कारखाना में कार्बन कैप्चर प्लांट चालू हो गया है। नीति आयोग के सदस्य वी के पॉल ने सी एम हेमंत से की मुलाकात। नीति आयोग के सदस्य डॉक्टर वी के पॉल और सीनियर एडवाइजर नीरज सिन्हा झारखंड मंत्रालय में सी एम हेमंत सोरेन से मुलाकात की। बता दें कि केंद्र और राज्य सरकार के बीच विवादित मुद्दों को सुलझाने के उद्देश्य से मंगलवार को नीति आयोग की टीम रांची पहुंची है। सात सदस्यों की टीम विभिन्न मुद्दों पर राज्य सरकार के अधिकारियों से वार्ता करेगी और बुधवार को मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक बैठक भी आयोजित होगी। नीति आयोग के साथ बैठक के लिए राज्य सरकार ने पहले ही एक दर्जन से अधिक विवादित मुद्दों की सूची तैयार कर ली है।
बाबा धाम खुलने पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने मनाया जश्न। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आपदा प्रबंधन की बैठक के बाद राज्य के सभी धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति देने पर लोगों ने जश्न मनाया। स्थानीय बाबा मंदिर खोलने की खुशी में भारतीय जनता पार्टी की जिला इकाई ने रात में सत्संग चौक से एक जुलूस निकालकर खुशी जताई और आतिशबाजी कर मिठाई भी बांटी। रांची के पत्रकार बैजनाथ महतो हमला मामले में पुलिस ने पच्चीस हजार का इनाम रखा। वीडियो जर्नलिस्ट बैजनाथ महतो पर जानलेवा हमला करने के मुख्य आरोपी आकाश उर्फ बेगा पर पच्चीस हजार रुपये के इनाम की घोषणा की गई है। बता दें, आरोपी की गिरफ्तारी के लिए उसका फोटो भी जारी किया गया है। यह कार्रवाई पुलिस मुख्यालय आई जी अभियान एवी होमकर और रांची रेंज डी आई जी पंकज कंबोज के निर्देश पर एस एस पी सुरेंद्र कुमार झा ने की है। रामगढ़ में भीषण सड़क दुर्घटना, पांच लोग जिंदा जले। रामगढ़ में आज सुबह बड़ी सड़क दुर्घटना हो गई। बता दें, रामगढ़ बोकारो मार्ग के रजरप्पा अंतर्गत मुरबंदा थाना क्षेत्र में बस और वैगन are car में सीधी टक्कर होने से दोनों वाहनों में आग लग गई, जिसमें पांच लोगों के जिंदा जलने की खबर है। बता दें, घटना आठ बजे की है। बताया जाता है कि बोकारो से रामगढ़ की ओर बस आ रही थी, उसी वक्त ये घटना घटी। झारखंड में लगातार बारिश से डैमों का जलस्तर बढ़ा। लगातार हो रही बारिश के कारण झारखंड के डैमों का जलस्तर बढ़ गया है। बता दें, राज्य के तीन जलाशयों में जल स्तर खतरे के निशान पर है। मैथन, पंचेत और तिलैया डैम का जल स्तर तय क्षमता के बराबर हो गया है। यह पिछले दस साल के औसत स्तर से अधिक है। यह आकलन है सेंट्रल वाटर कमीशन का। बता दें, सी डब्ल्यू सी देश के पूर्वी क्षेत्र के बीस जलाशयों की मॉनिटरिंग करता है। इसमें झारखंड के छह जलाशय हैं। असिस्टेंट इंजीनियर नियुक्ति की मुख्य परीक्षा एक हफ्ते के अंदर। विभिन्न विभागों में छह सौ सैंतीस असिस्टेंट इंजीनियर की नियुक्ति के लिए झारखंड लोक सेवा आयोग शीघ्र ही मुख्य परीक्षा का आयोजन करेगा। हाईकोर्ट से हरी झंडी मिलने के बाद आयोग ने परीक्षा लेने की स्वीकृति प्रदान कर दी है। साथ ही एक हफ्ते में परीक्षा कार्यक्रम जारी करने की सूचना दी है। खनिज ढोने वाले वाहनों को झारखंड में देना होगा टोल टैक्स। राज्य से खनिज पदार्थ ढोने वाले वाहनों को टोल टैक्स देना होगा। हालांकि इसके लिए कोई टोल नाका नहीं लगाया जाएगा। वाहनों को माइनिंग चालान के साथ एट सोर्स ही टोल टैक्स देना होगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में मंगलवार को हुई कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया। बैठक में झारखंड राज्य मार्ग फीस दरों का निर्धारण एवं संग्रहण संशोधन नियमावली दो हज़ार इक्कीस को मंजूरी दी गई।
कैबिनेट के मुख्य फैसले। झारखंड राज्य प्रशासनिक सुधार आयोग के संकल्प में संशोधन को मंजूरी। झारखंड राज्य किशोर न्याय निधि के गठन को मंजूरी। झारखंड राज्य खाद्य आयोग रांची के अधीन सदस्य के दो पदों के सृजन को मंजूरी। झारखंड पंचायती राज अधिनियम दो हज़ार एक की धाराओं में संशोधन की घटनोत्तर स्वीकृति। वहीं तैंतीस केवीए विद्युत शक्ति उपकेंद्र निर्माण के लिए धनबाद आवास बोर्ड द्वारा जीरो पॉइंट चार पाँच एकड़ भूमि के निःशुल्क हस्तांतरण को मंजूरी। गोविंदपुर हजारीबाग पथ अंठावन पॉइंट दो छः किलोमीटर के मजबूतीकरण के लिए छियालीस करोड़ स्वीकृत। टाटा आदित्यपुर स्टेशन के बीच रोड ओवरब्रिज के लिए चौवालीस करोड़ रुपए स्वीकृत। गढ़वा के नगर उटारी में अनुमंडलीय न्यायालय के लिए तिरसठ पदों के सृजन की स्वीकृति। पंचम झारखंड विधानसभा के षष्ठम सत्र के सत्रावसान पर स्वीकृति। वहीं झारखंड स्टेट डेटा सेंटर के I T centre के एक्सपेंशन के लिए संतावन करोड़ रुपए की प्रशासनिक स्वीकृति मिली है। सरना कोड, गृह मंत्रालय ने रजिस्ट्रार जनरल को दिया निर्देश। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने भारत के रजिस्ट्रार जनरल को पत्र जारी कर सरना धर्म कोड के लिए पूर्व सांसद सालखान मुर्मू की मांग पर समुचित कदम उठाने के लिए कहा है। बता दें, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने छह सितंबर को पत्र जारी कर रजिस्ट्रार जनरल को यह सूचना दी है और पत्र में कहा गया है कि सालखान मुर्मू द्वारा उनतीस अप्रैल को भेजे गए पत्र में संविधान के अनुच्छेद पच्चीस के तहत आदिवासियों के लिए अलग सरना धर्म कोड की मांग की गई है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस के जनगणना में एक अलग कलम कोड प्रदान करने का अनुरोध किया गया है। इसी संदर्भ में गृह मंत्रालय ने पत्र रजिस्ट्रार जनरल को भेजा है। इधर सूचना के मुताबिक राज्य सरकार की ओर से एक सर्वदलीय टीम गृह मंत्री से मिलेगा, जिसमें जातीय जनगणना के साथ साथ सरना धर्म कोड की भी मांग हो सकती है। लंबे इंतजार के बाद श्रद्धालुओं के लिए खुले मां भद्रकाली के कपाट। कोरोना महामारी को लेकर राज्य के अन्य मंदिरों की तरह मां भद्रकाली मंदिर परिसर में श्रद्धालुओं के प्रवेश पर सरकार द्वारा लगाई गई पाबंदी अब समाप्त हो गई है। बता दें, सरकार के नए आदेश के तहत गुरुवार से राज्य के अन्य मंदिरों की तरह ऐतिहासिक मां भद्रकाली मंदिर परिसर के भी कपाट श्रद्धालु भक्तों के लिए कुछ शर्तों के साथ खुल जाएंगे। बता दें, सरकार के निर्णय के आलोक में मां भद्रकाली मंदिर प्रबंधन समिति ने श्रद्धालुओं के लिए मंदिर के कपाट खोलने की तैयारी शुरू कर दी है। रांची में मिला जापानी इंसेफेलाइटिस का मरीज। कोविड और ब्लैक फंगस से लोग बचने के तरीके अपना रहे हैं, लेकिन अब पुरानी बीमारी जापानी इंसेफेलाइटिस के मरीज मिलने शुरू हो गए हैं। बता दें, राजधानी स्थित रिम्स में पुरुलिया का रहने वाला एक उन्नीस वर्षीय मरीज भर्ती हुआ है। बताया जा रहा है कि इस वर्ष यह राज्य का पहला इंसेफेलाइटिस का मरीज है। मरीज को डॉक्टर संजय सिंह के वार्ड में भर्ती किया गया है। डॉक्टर संजय ने जापानी इंसेफेलाइटिस होने की पुष्टि की है। पुष्टि होने के बाद संजय सिंह के यूनिट में ही इलाज चल रहा है।
मौसम विभाग के अनुसार रांची और आसपास के इलाकों में बुधवार को भी बादल छाए रहेंगे। हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना जताई गई है। वहीं वज्रपात भी हो सकता है। मौसम पूर्वानुमान के अनुसार राज्य के कुछ जिलों में भारी बारिश के भी आसार है। इसे लेकर अलर्ट जारी किया गया है। जुबली पार्क जल्द खुलेंगे, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता व पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि जमशेदपुर के लोग निराश न हो, जुबली पार्क खुलेगा। मैंने जुस्को के एम डी से बात की है। उन्होंने ये बातें परिसदन में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में कही। इससे पहले उनसे जुबली पार्क के मुद्दे पर संघर्षरत संस्था नागरिक सुविधा मंच के संयोजक शशि मिश्रा व अन्य मिले थे। Deoghar AIIMS सोलह को राज्यपाल करेंगे उद्घाटन। झारखंड के देवघर स्थित एम्स का तेजी से निर्माण हो रहा है। बता दें चौबीस अगस्त को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मुंडविया ने ओ पी डी भवन का ऑनलाइन उद्घाटन किया था। अब और भवन बनकर तैयार है। इसका लोकार्पण झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस के हाथों होगा। बता दें राज्यपाल रमेश बैस गुरुवार को एम्स देवघर के एक कार्यक्रम में शरीक होंगे। देवघर में तीन घंटे रुकने के बाद रांची लौट जाएंगे। बता दें मंगलवार को एस डी एम दिनेश कुमार यादव ने एम्स का निरीक्षण भी किया है। झारखंड के पश्चिमी सिंहभूम से जबरन और प्रलोभन देकर धर्मांतरण कराने का नया मामला सामने आया है। बता दें जिले के टोटो थाना क्षेत्र के एक गांव के ग्रामीणों ने बाहरियों पर लोगों को भड़काकर और प्रलोभन देकर उनका धर्मांतरण कराने का आरोप लगाया है। इस बाबत ग्रामीणों ने थाना प्रभारी से शिकायत भी की है। बता दें पश्चिमी सिंहभूम के टोटो थाना क्षेत्र के ग्राम दुरुला में ग्रामीणों ने थाना प्रभारी से शिकायत की है कि गांव में लगभग ग्यारह परिवार का धर्मांतरण कराया गया है। बैंक लॉकर से इक्कीस लाख के जेवरात गायब। मेदिनीनगर शहर थाना क्षेत्र अंतर्गत पंजाब नेशनल बैंक के एक लॉकर से करीब इक्कीस लाख रुपए के जेवरात गायब होने का मामला प्रकाश में आया है। भुक्तभोगी बिरसा कृषि विश्वविद्यालय चियांकी के कृषि वैज्ञानिक डॉक्टर अशोक सिन्हा ने शहर थाना में इसकी लिखित शिकायत दर्ज कराई है। शिकायत मिलने के बाद शहर थाना की पुलिस और बैंक के पदाधिकारी हरकत में आए। बता दें पंजाब नेशनल बैंक इससे पहले यूनाइटेड बैंक के रूप में संचालित था। धन्यवाद।